हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नौशाद खान और अब हम इसका अगला पार्ट देख रहे हैं, प्रभाववाद। देखिए, प्रभाववाद से हमें क्या सिद्ध होता है कि प्रभाववाद से हमें पता चलता है पेंटिंग लाइन में प्रभाव जो है वो आया, वो मतलब जो 1874 में जो है ना इस लाइन में क्या हुआ, प्रभाव आया। तो इस प्रभाववाद के बारे में जो है हम आपको थोड़ा पढ़ के बताते हैं। और प्रभाववाद कला विषयक एक ऐसा आंदोलन था जिसने प्रतिदिन के जीवन की सादगी और सरलता से प्रेरणा ली। 1874 में इस कला का समूह की प्रदर्शनी, पहली प्रदर्शनी अवसर पर किसी आलोचक ने इस कला में प्रभाववाद का नाम दिया। प्रभाववाद के कलाकारों ने एक शैली, प्रभाववाद के कलाकारों ने एक शैली अथवा आंदोलन को अपनाया जिसने वस्तुओं का प्रकाश के प्रभाव संबंध होता है। ये कलाकार अपने कार्यस्थल स्टूडियो से बाहर आए तथा उन्होंने खुले उन्मुक्त वातावरण में चित्रकारी की चित्रकारी प्रारंभ की, यानी शुरू की। जो पहले के जो कलाकार हुआ करते थे वो क्या करते थे, वो एक मतलब कमरे का, कमरे में फ़ोटो बना लिया या नाइट नाइट वॉच के नाम से ऐसे भी हमने पहले भी वो देखे थे, या खाली सीनरी वगैरह बना दी। मगर अब क्या हुआ, इसमें जो प्रभाव आया, इसमें बदलाव आया, और क्या बदलाव आया और कैसा बदलाव आया, इसी बारे में हम आगे जान रहे हैं। तो उन्होंने खुले में चित्र बनाने स्टार्ट कर दिए, जैसे आसमान उसमें दिखाई दे रहा है साफ, और चित्र दिखाई दे रहा है, प्रकृति दिखाई दे रही है, मतलब पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे जो है ये सब चीज़ें दिखाई दे रही है, जिसमें प्रकाश तथा रंगों का प्रभाव प्राय बदलता रहता है। अपनी कल्पना शक्ति से स्वतंत्रता पूर्वक तथा नैसर्गिक रूप से अपनी कला में समेट लेना चाहते थे। प्रभाववादी कला एक आगमन वर्तमान तथा प्राचीन कला के बीच एक बड़े विच्छेद के रूप में हुआ। अधिकांश आंदोलनों की भांति प्रभाववाद पारंपरिक तथा शास्त्रीय मानदंडों के विरुद्ध एक विरुद्ध एक विद्रोह हुआ, एक विद्रोह हुआ। प्राय ऐसा जन, जन सहयोग के आधार पर होता है। इस युग के कलाकार नदियाँ, तालाब, बंदरगाह, नगरीय व दृश्य के मानवीय रूपों से प्रति बहुत ही आकर्षित थे। आंदोलन के प्रेरणा कलाकारों के क्लॉड मानेट, Eduardo Mane Monet, Auguste Renoir and Edgar Degas ये थे। जो ये, जो मैंने कलाकारों के नाम लिए हैं, इन्होंने प्रभाववाद को एक नया मोड़ दिया। इन्होंने क्या काम करा कि अपनी पेंटिंगों में जो इन्होंने पेंटिंगें बनाई, इन्होंने उनमें तालाब दिए, नदियाँ दी, झीलें दी, सागर दिए, बंदरगाह दिए और नगर के दृश्य दिखाए और मानव स्वरूपों को अलग अलग रूप से दिखाया, आकर्षित दिखाया। तो इन्होंने मतलब एक, एक प्रभाव लिया है। अट्ठारह में इन्होंने एक ना अपनी पेंटिंगों में प्रभाव लिया है। तो अभी इनके जैसे क्वेश्चन आंसर हम पढ़ेंगे नीचे और मैं आपको इनके पेंटिंग भी दिखाऊंगा। तो आप जो है सर थोड़ा ध्यान से, थोड़ा ध्यान से सुनिए। प्रभाववाद के बाद के कलाकार उस समय की कला में प्रभाव का विस्तार एवं उनकी कमियों का निषेध था। यह बात अलग है कि इस युग में कलाकार में विविध रंगों के प्रयोगार्थ ब्रश का प्रयोग जारी रखा। जो ब्रश थे, मतलब पहले भी ब्रश से काम होता था, मतलब पेंटिंग होती थी और अब भी ब्रश से पेंटिंग हो रही थी। तो इस युग में वास्तविक जीवन में संबंध विषयों के प्राथमिक मिली यथापि कलाकारों से ज्यामिति आकारों तथा विकृत आकारों के माध्यम से अपने आंतरिक भावों के अभिव्यक्ति दी। जॉर्ज सूरा तथा उनके अनुयायियों ने बिंदु चित्रण के प्रति अपना आकर्षक दिखाया, अर्थात छोटे छोटे रंगों के बिंदुओं के व्यवस्थित रूप से प्रयोग किए जाने वाले पॉल सेजान ने चित्रकारी में परिणाम से तथा आकार की अनुमति दी और रुझान दिखलाया। जबकि गगे गंगे जो है तथा विंसेंट वॉन्ग गंग विंसेंट वॉन्ग गंग ने रंगों ब्रश के कंपन तथा घुमाने से घुमाने में अपनी भावनाओं का मानसिकता का सशक्त सशक्त अभिव्यक्ति दी। अब इनके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। इस पाठ को पढ़ने के बाद आप कला के इस आंदोलन के मुख्य मुख्य लक्षणों को पहचान सकेंगे। तो मैं आपको फ़ोटो दिखाने वाला हूँ इसकी, जो ये है, इसका नाम है वाटर लिलीज़। देखिए इस वाटर लिलीज़ में जो फ़ोटो आप देख रहे हैं, इसमें एक पुल दिखाई दे रहा है, ठीक है, और इस पुल के नीचे एक जो पानी दिखाई दे रहा है इतना सारा, और इस पानी में नदी में फूल, और जो फूल हैं वाटर लिलीज़ हैं, जो आ, पानी के ऊपर जो फूल है उसमें किस तरीके से, और पीछे देखिए किस तरीके से लाइट पड़ रही है और कैसे पीछे जो पेड़ दिखाई दे रहे हैं आपको, ये पेड़ इस कलर में कैसे दिखाई दे रहे हैं, तो ये फोटो आपने देखा। अब इसके बारे में जानते हैं किसने बनाया, किस टाइम में बनाया, उसका नाम क्या था और इनके बारे में हम जानते हैं। प्रभाववाद के युग में विभिन्न चित्रकारों की कला पहुंच के आंदोलन के अंतर समझ सकेंगे, सचीकृत कलाकारों की शैली तथा वर्णन कर सकेंगे। दूस-, तीसरा है प्रभाववाद के जन्म का वर्णन कर सकेंगे। इन विभिन्न कला आंदोलनों के प्रणेता कलाकारों के बारे में बता सकेंगे। तो जो हमने अभी चित्र देखा था उस चित्र का नाम है वाटर लिलीज। इसके शीर्षक है, इसका नाम जो रखा गया है इस नाम से ही जाता जाता है, वाटर लिलीज के नाम से। कलाकार है इसका क्लॉड मोने, इंग्लिश में इसे क्लॉड मोनेट बोलते हैं नाम को। मध्यम तेलीय रंग से बना हुआ है। समय कौन से टाइम में बना ये? 1899 में ये बनाया गया। शैली प्रभाववाद, ये जरूर याद रखिए, शैली जो है इसका प्रभाववाद है, यानी कि ये जब चित्रकारों में जो अपना प्रभाव देने लगे अपनी अपनी, तो उस टाइम पे समय बदला, टाइम पीरियड बदला। और ये कहाँ रखी हुई है भाई, संकलन कहाँ जगह है? नेशनल गैलरी, लंदन में है नेशनल गैलरी, वहाँ पर रखी हुई है म्यूजियम में। तो सामान्य विवरण सभी प्रभाववादी, अब इनके बारे में जानते हैं वाटर लिलीज के जो, तो फिर इसके क्वेश्चन आंसर पुट अप करेंगे। सभी प्रभाववादी कलाकारों ने क्लॉड मोनेट सबसे अधिक प्रतिबद्ध तथा सहज स्वाभाविक कलाकार था, जिसने प्रकृति के बदलते मिजाज को अपनी कलाकारियों में उतारा। उसका जन्म 14 नवंबर 1840 को पेरिस में हुआ। प्रकृति के विभिन्न प्रभावों के प्रभावों से परिचित के लिए और परिचित यानी उनके जानकारी के लिए, फिर अपनी कला में उतारने के लिए बिना थके वह लगभग सारे जीवन यात्रा ही करता रहा। उसे आकर्षक एक मुग्धकारी फूलों प्रकृति दृश्यों के चित्रण के लिए बड़ी श्रद्धा से याद किया जाता है। इन चित्रों में भूचित्र, नावों के नाम, नदियाँ, सामुद्रिक दृश्य तथा पहाड़ी पथरीला किनारे दृश्य, उसके पानी के बाग, वाटर गार्डन मीनिंग, अनगिनत चित्र बनाए जिससे उनकी महान पहचान हुई। वाटर लिलीज चित्रों की श्रृंखला है जो 1899 से 1900 में बनी तथा उसके तालाब के उस पार जापानी पुल का चित्रण है। बाद में उसकी कलाकृतियों के जापानी पुल के एक प्रमुख विषय बन गया। उसके प्रभावों सभी चित्रों आसमान लगभग नदारद है, लेकिन उसमें आसमान को चमकीले रंगों से प्रभावी रूप से असाधारण गहराई के साथ प्रतिबिंब किया। खेलते हुए विभिन्न आकार के लिलीज फूलों के चित्र में सौंदर्य में वृद्धि हो जाती है। तो इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं, क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। तो क्वेश्चन जो है पहला वो है मोने। देखिए मोने, मोनेट, इंग्लिश में से मोनेट बोलते हैं, हिंदी में से मोने बोलेंगे, की शैली को क्या कहा जाता है? मोनेट की शैली को क्या कहा जाता है? प्रभाववाद बोला जाता है मोनेट की शैली को। देखते हैं, प्रतिबद्ध था सभी कलाकारों की आ, क्या कहा जाता है इसकी शैली को। अभी देखते हैं, ऊपर से पढ़ते हुए आते हैं, थोड़ा सा देखते हैं कहाँ है हमारा क्वेश्चन का आंसर। प्रभाववाद कहा जाता है। देखिए ये रहा, जब ये वाटर लिलीज के नीचे जो 6.1 के नीचे चौथे नंबर का शैली जो है इसकी क्या है, प्रभाववाद है। क्योंकि देखिए प्रभाववाद मतलब ये उस टाइम पे बदलाव आया इसमें। वाटर लिलीज को किसने बनाया? वाटर लिलीज को भाई हमें पता है किसने बनाया, किसने बनाया आप लोग भी बताओ थोड़ा। मोने ने। ठीक है, अगला है तीसरा क्वेश्चन, मोने की तकनीक की शैली क्या है? मोने की तकनीक की शैली क्या है? तो जो इनकी जो शैली है वो है, ये अपने जो उसमें अपने जो चित्र बनाते हैं उसमें बड़ी जो है गार्डन देते हैं और अनगिनत उसमें पहाड़ दे देते हैं, और इनकी जो चित्रों में श्रृंखला देखी जाती है वो जापानी पुल वगैरह, ये सारी चीज़ें जो है ना इनकी जो है शैली में ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। मोने अपने चित्रों में क्या दर्शाना चाहते थे? मोने अपने चित्रों में चमकीले रंगों, प्रभावी के आसान असाधारण गहराई, प्रतिबिंब और खिलते हुए विभिन्न फूलों के चित्र को सौंदर्य वृद्धि हो जाती है। तो ये दिखाना चाहते थे, नदियाँ, पहाड़, पत्थर, ये सब दिखाना चाहते थे। मोने चित्रों में आसान आसमान की क्या भूमिका है? मोने चित्र में आसमान की क्या भूमिका है? तो क्वेश्चन है ये। तो देखते हैं क्या भूमिका है आसमान की, एक बार ऊपर से पढ़ते हुए आते हैं, देखते हैं क्या है जिसमें महान श्रृंखला। तो मतलब आसमान के नीचे, खुले आसमान के नीचे पेंटिंग बननी चाहिए। उनकी जो ये टेक्निक थी, उनकी ये टेक्निक थी कि जो रोशनी पड़ रही है तो सब तरफ से आनी चाहिए, और मतलब बंद कमरे में पेंटिंग नहीं होनी चाहिए, या खाली पीछे बैकग्राउंड जो है ना उनका पूरा खुला होना चाहिए। तो थोड़े खुले चित्र बनाते थे वो, खुले में बनाते थे, खुले हुए चित्र, प्रतिबिंब खिलते हुए विभिन्न। तो इनका आंसर ये है। तो देखिए सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए। तो अब जो है बढ़ते हैं दूसरी पेंटिंग की तरफ, और दूसरी पेंटिंग का जो नाम है वो है मॉड्यूल टू पे आ गए, टिप्पणी टू, मॉलिन दे लॉ गैलेट। इसका चित्र ये है, आप देख सकते हैं इस चित्र में।
मौलिद दे लॉ गैलेत तो इसका नाम है और इसमें इसके बारे में बता रखा है, चित्र के बारे में। इसका शीर्षक है द लॉ गैलेत और इसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा। शीर्षक है मौलिन दे लॉ गैलेत। कलाकार हैं ऑगस्ट रेनया। माध्यम है कैनवास पर तेलीय रंग। समय है अट्ठारह सौ छिहत्तर। शैली है प्रभाववादी। संकलन है पेरिस तथा मसीदे इम्प्रेसिव कट। शीर्षक है मौलिन द गैलेत। कलाकार हैं ऑगस्ट रेनयो और माध्यम है कैनवास तेलीय रंग से। समय है अट्ठारह सौ छिहत्तर। शैली है प्रभाववादी। संकलन है पेरिस जगह यानी स्थित है मसीदा इम्प्रेशनिस्ट में। तो सामान्य विवरण यानी इसके सामान्य बारे में जान लेते हैं, फिर इसके क्वेश्चन आंसर देख लेंगे। जल्दी जल्दी कंप्लीट करना है, ठीक है, तो ताकि हम आगे भी तुम्हें पढ़ा सकें कम समय में, कम छोटी वीडियो में। ऑगस्ट रेनयो जो है वो 1841 से 1919 तक के जो इनके एक फ्रांसी फ्रांसीसी कलाकार थे, इनका 1876 में उसका मौलिन दे लॉ गैलेत का चित्र किया था। इस चित्र में युवा लोगों को जिंदगी का आनंद लेते हुए दिखलाया गया है। वे लोग पिकनिक मना रहे हैं, नृत्य कर रहे हैं। अभी जो हमने पेंटिंग देखी है उसकी बात चल रही है कि उसमें क्या क्या कर रहे हैं लोग बाग। वे लोग पिकनिक मना रहे हैं, नृत्य कर रहे हैं तथा पार्टी में प्रतिभोज कर रहे हैं, यानी खाना भी खा रहे हैं, ठीक है। और रैनैया की कृतियों में कोमलता, भावकता, भावात्मकता तथा लुभावनी छवि का चित्रण है। उसने अपनी कृति की संरचना करते समय फारसी समाज की गतिविधियों, वातावरण तथा समाज के प्रतिबिंब का सुस्पष्ट चित्र प्रस्तुत किया। उसने बैंगनी, सफ़ेद तथा नीले रंगों की छाया का ऐसा ऐसा सामंजस्य प्रस्तुत किया जैसे जिससे मॉडल की आकृतियों के प्रचलित वस्त्रों को सजी लगती है। उसके चित्रों में रंगों की ताजगी तथा प्रसन्नता से जीवन की झिलमिलाहट का एहसास होता है। उनके चित्रकला चित्रों में कोमलता, समन्वय तथा संतुलन सामंजस्य होता है। रैनैया अपने चित्रों में सामूहिक चित्र रूप चित्र की महिलाओं के मॉडल के गहन अध्ययन दिखलाना चाहता है। इस चित्र में माध्यम से मध्य जीवन के आनंद के अनुभव की अभिव्यक्ति के संप्रेषण में सिद्धहस्त था।
तो जो इनकी जो पेंटिंग है, उन्होंने अपनी पेंटिंग के बारे में बता रखा है। जो मौलित हैं उन्होंने बता रखा है, रनैया ने रनैया ने बता रखा है अपनी पेंटिंग के बारे में कि उनकी जो पेंटिंग होती है वो ताजगी भरी होती है, प्रसन्नता होती है, हल्की सी झिलमिलाहट सजी लगती है और एहसास दिलाती है कलाकारों की कोमलता का कि उनके हाथ में कितनी कोमलता है। तो इनके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं, इनके क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। मौलिद द गैलत चित्रकार का नाम बताइए। तो चित्रकार का नाम रनैया है। और मौलिद द ल गैलत जो चित्रकार है, चित्रकार की शैली क्या है? शैली है भाई हमें पता है, जो हमने भी ऊपर पढ़ी, इसकी शैली है प्रभाववाद, क्योंकि प्रभाववाद के टाइम पे बनी, प्रभाववाद के बाद बनी। अपने चित्रों के लिए विषय वस्तु के चयन के पीछे उसकी क्या प्रायिकता थी, तो जो उन्होंने अपने विषय के बारे में चयन के पीछे बताया, उनकी गतिविधियों वातावरण के प्रतिबिंब स्पष्ट उसमें क्या दिखलाया जाता था, पिकनिक मना रहे हैं, नृत्य कर रहे हैं, प्रतिभोज बैठे हैं, तो उनमें अपनी वस्तुओं में कुछ बस इस तरीके से दिखा रखा है। अच्छा, सुखद जो है, चौथा क्वेश्चन है हमारा, सुखद संयोजन के अलावा उसकी कला में और क्या आकर्षण है? उसकी कला में जो आकर्षण मैंने अभी पहले ही बता चुका हूँ अभी, तो जो मैंने बताया उनके प्रतिबिंब, उसके बैंगनी, सफ़ेद तथा नीले रंगों की छाया ऐसा सामान्य से प्रस्तुत किया है कि मॉडल की आकृतियों को प्रचलित वस्त्रों से सजी रहती है। उसके चित्रों में रंगों की ताजगी तथा प्रसन्नता की झिलमिलाहट का एहसास दिलाती है।
हाँ हाँ यही तो बात।
समझने रहना होता है। तो ये मतलब इसका जो इफेक्ट पड़ता है, आकर्षक होता है, तो ये है सुखद संयोजन का, ठीक है। तो हमारी वीडियो यहाँ समाप्त होती है और हम अगली वीडियो में बारेंगे डांस क्लास के बारे में जानेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, अगली वीडियो का वेट करिए, अगली वीडियो का इंतज़ार करिए कि हमारी जो अगली वीडियो आएगी उसमें हम डांस क्लास के बारे में पढ़ेंगे। और लाइक, subscribe और शेयर, जो बच्चे 10th class में एन आई एस में हैं तो आप उन्हें ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी थोड़ी सी हेल्प मिल सके, मदद मिल सके हमारे ज़रिए से। कोई देखिए पैसा तो इसमें लग नहीं रहा कि जो हम आपसे पैसा ले रहे हो, तो आप सिर्फ हमें लाइक कर दीजिए, बस हमारे लिए हमारी फ़ीस यही है, ठीक है। Thank you, thank you so much video देखने के लिए।